हेलो फ्रेंट वेल्कम बैक टो आज चैनल सारी काजरिया लैफ आज मैं साबुत दानी के चचली होना नहीं जा दिया हूँ साबुत दाना मैंने दो गंदे भीगोने के बाद इस तरह से छान के रख दिया था और यहीं पर मैंने कड़ाई में आयल करम कर लिया है और यह अरी मिर्चे और यह रहा जीरा यहे रहे आलू हम इसमें आलू डालेंगे लोग कुछ लोग टेमाटर भी डालते मगर मैं तमाटर अवायट करूंगी तो मैंने आलू कैट करके दो लिया यहीं पर हमारा तेल भी गरम हो गया है तो यह मैं बना रही हूं नवरात्री के ये पितेल जब करने के पाद जीरा को अच्छी तरह से त्रटकिन की आवाज आए उहीं पर दिल गेहे हम इसमें एड कर लेते हैं हरी में पारिक कर्दिभी हरी मिर्चिक 5-6 में इसमें डाली है और यहीं पे हम इसमें एड़ कर लेंगे यह आलो कते हुए आलो को अच्छी तरह से चलाते हुए मिक्स करेंगी हलका सा ओयल मैंने इसमें इसलिए ज्यादर रखा है क्योंकि साफ़दाना जो है थोड़ा सा चिपकने ही लगता है चाहिए आप उसे कितना भी बना लो और यही नमग एड़ करने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यालो में और कुछ इस तरह से चलाते हुए यहीं पर मैं इसमें एड़ कर लेती हूँ काली मिर्ची जो कि मैंने घर में ही इसे पीज़ा था को ऑफ दिये है इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और काली मिर्ची छो नमक को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ढक प लगा कि इसको रख देंगे बीच-बीच मेरे इसको चाप कर लेती हूं है है आलू पकी की नहीं पकी यहीं पे मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स करके फिर से इसमें कवर लगा के रख दूंगी क्योंकि अभी आलू अच्छी तरह से पके नहीं है तो यहीं पे मैं इसमें कवर लगा के रख लेती हूं आलू को पहले अच्छी तऱ पकने देंगे और ग cleansing की फिल्म को कर देंगे एकदम सिन ताकि आलू हमारे अच्छी तरह से पख जाए मैं पर मैं सिन गस की फिल्म को कर दिया एकदम कम में और मैं पीच में एक बार चेखक लोगी बिख रहे हैं कि थोड़ी पख गए हैं कि कट कर देख लेंगे आलू को तो अलू पकी गए हैं हलके हलके पकी गए हैं वैसे तो अल्मोस्ट यही पे हम इसमें एट कर लेंगे यह साबुद दाना साबुद दानों को जो है दो से तील घंटे अराम से भीगने दीजिए ताकि यह खुदी सॉफ्ट हो जाएं हलका सा पकाने पे ही पक जाएं आलू जब हमारे एक बार अच्छी तरह से पक जाएं तो हम इसमें साबुद दाना एड़ कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक् साबुद दाना बहुत जल्दी बर्तन में लगने लगता है एक बार मैं साबुद दाने को ऊपर नीचे कर लूँगे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हलका हलका तो पक ही गया है कुछ ही रह गया यहीं पर मैं इसके साथ बनाओंगी टमाटर की चट्नी हरा धन्या और यह है हरी चट्नी की रेसिपी भी मैंने अपने एक लॉग में शेयर की हुई है बीच बीच में असे बहुत कैरफुली बनाना पड़ता है ताकि नीचे चिपके ना अगर आपके पास नीबू है तो आप इसमें नीबू इसमें एड़ कर सकते हैं बनते हुए ताकि नीचे करते हैं मैं यह रहा हमारा साबुदाना जो पत했 meow फेवरिट है एससे साबुदणि के खिच्डün है घुग सकते हैं हालो मिक्स कर कंई बैत नहों तौर मैं अवरेट भरne में बना रही हूं तो मैंने सिंपल ही बनाए है काली मुच्रगर डालके से आप आगे पीछी भी खा सकते हैं और दिनों में भी इसे खा सकते हैं तो यहीं पे हमें से दही और चट्मी के साथ लेंगे यह पे मैंने दही भी इसमें रख लिया है अपनी प्रेट में और चट्मी भी रख लिया है टेमाटर की चटनी और दही के साथ वास्नों में यह बहुत ही स्वाधिस्ट लगता है और वैसे भी बरता हर एक फलहारी खाना बहुत ही टेस्टी बनता है तो यहीं पर रेडी हो गया है हमारे साथ बताने की खिच्टी अगर वीडियो पसना आई हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करें